नमस्कार, आप देख रहे हैं kisan tak और मैं हूं आपका दोस्त अंकित शर्मा। आज kisan tak आ पहुंचा है अ, कोडिनार में, जो गुजरात में स्थित है। आज हम जहां खड़े हैं उस गौशाला का नाम है राजमोती गिर गौशाला। इस गौशाला की एक खासियत है कि यहाँ पर खासकर देसी गाय जो होती हैं गिर गौ माता, उसकी ब्रीडिंग पर काम होता है। नई टेक्नोलॉजी की मदद से, नई तकनीक की मदद से, साइंटिफिक तरीके से यहाँ पर अ, गिर गाय की अच्छी नस्ल तैयार की जाती है। आज जो इसके ओनर हैं उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि अ, देसी गाय का गौपालन करते में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे आप देसी गाय के संवर्धन और संरक्षण पर काम कर सकते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं अमर सिंह सोलंकी जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
Thank you आपका भी सब।
जी, अ, ये जो पूरी आपकी गौशाला है इसका क्या कॉन्सेप्ट है, लगभग कितने वर्षों से आप कर रहे हैं इस काम को, अपना परिचय हमारे दर्शकों को दीजिए।
सब है तो मेरे पास गाय पच्चीस साल से है, लेकिन उसमें ध्यान बारह साल से दिया है अच्छी तरह से।
जी, तो लगभग कितने गौवंश आपके पास यहाँ पर हैं?
मेरे पास छोटे बड़े अभी डेढ़ सौ हैं।
डेढ़ सौ गौवंश, तो उसमें मिला के बच्ची और अ, बड़े म- जी अमर जी, ये बताइए कि जैसे देसी गायों को लेकर लोगों के मन में भ्रांतियां हैं, लोग कहते हैं देसी गाय दूध कम देती है, इसको लेकर कॉमर्शियल लेवल पे काम नहीं किया जा सकता, तो आप कैसे इसको आगे बढ़ा के लेकर चल रहे हैं?
हम्म। हाँ, गाय ब्रीडिंग और सब सब। नहीं सब जो गाय को अच्छी तरह से आप खाना वाना खिलाओ, फिर दो तो तो कमर्शियल आठ नौ लीटर दूध देती है, फैट ज़्यादा देती है, तो वायबल तो है।
जी। अच्छा।
बात है एक रेट नहीं मिल रहा है तो एक वो एक दूसरी बात है।
अच्छा,
बाकी गाय देसी गाय हो या कोई भी हो, दूध तो देती ही बढ़िया से बढ़िया।
तो गिर गाय का चुनाव आपने क्यों किया? रखने को तो लोग साहिवाल भी रखते हैं, थार पारकर भी रखते हैं, तरह तरह की गाय रखते हैं, आपने गिर गाय का चुनाव क्यों किया?
सब मैंने सभी गाय का एक्सपेरिमेंट कर लिया। मेरे पास काकरेज भी है, मेरे पास थरपाकर भी है, मैंने साहिवाल भी रखी थी, लेकिन मेरे को ज़्यादा एटमॉस्फेयर के हिसाब से मेरे को ये ठीक मेरे को लगी।
जी, तो आपकी इस गौशाला की क्या खासियत है? जैसे राजमोती गिर गौशाला पे आज हम खड़े हैं और आपने बताया कि आप कई देशों में घूम कर भी आए हैं, खासकर ब्राज़ील आप जाते रहते हैं निरंतर, और वहाँ से आप अ, नई तकनीक का प्रयोग करते हैं और आप यहाँ पर उस चीज़ को प्रैक्टिकल तौर पे करते हैं।
हम्म, हम्म। नहीं सब वहाँ से देखा मैंने, उसका ब्रीडिंग वो देखा और कैसे करना चाहिए वो थोड़ा आधुनिक तरीके से देखा, तो अपने भी किया थोड़ा थोड़ा।
हम्म। अच्छा।
अपनी जो जो गिर गाय जो बेस्ट थी उसको गाय को चॉइस किया, वहाँ के बुल को चॉइस किया, ऐसे करके ब्रीडिंग चालू किया तो उसका रिजल्ट आया सब।
हम्म। अच्छा, तो क्या लगता है आपको, जैसे कि लोग दूध की बात करते हैं कि अ, गाय से केवल हमारे दिमाग में ये चीज़ आती है, दूध हुआ, घी हुआ, दही हुआ, मट्ठा हुआ, लेकिन अगर ब्रीडिंग को भी अगर एक तरीके से अ, करियर बनाया जाए या इसमें बिजनेस बनाया जाए तो ये प्रॉफिटेबल है?
हाँ है सब। आप देख लो कहीं जो बड़ी बड़ी संस्था है वो जो ब्राज़ील से प्रेग्नेंट हुई गाय की बछड़ियाँ पाँच पाँच लाख रुपए में बेच रहे हैं,
अच्छा।
हाई रेट में बेच रहे हैं ना साहब।
हम्म, तो उसमें ब्रीडिंग में जी, तो ब्रीडिंग में किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है जब हम देसी गाय की ब्रीडिंग करते हैं तो?
गोदरेज का एग्जांपल ले लो। अच्छी गाय चुनाव करना है, अच्छी गाय चुनाव करना है, सभी डिशेस चेक करना है, हाइट बॉडी देखना है, उसका कैरेक्टर देखना है, वो सभी देख के पसंद करो और अच्छा सा सामने बुल हाई क्वालिटी का देख लो।
अच्छा, एआई को लेकर और अ, बहुत से लोग ये कहते हैं कि एआई मतलब जो अ, पुराने लोग हैं, अ, जो ट्रेडिशनल तौर पर करते हैं या कहीं ना कहीं किसी अ, चीज़ों को फॉलो करते हैं, वो ये कहते हैं कि एआई इतना सही नहीं है गायों में, उसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है। आपका खुद का अनुभव क्या है? ये जो नई टेक्नोलॉजी है, चाहे एआई हुआ चाहे आईवीएफ हुआ, ये कितना सक्सेस, इसका रेट कितना सक्सेस है?
सब मेरे वहाँ तो एटी परसेंट ए आई का सक्सेस रेट है।
अच्छा, और किन बातों को ध्यान रखना चाहिए? आपका खुद का अनुभव क्या कहता है? आपने जैसे अ, इतने साल का अनुभव लिया है, 15-25 साल हो गए, ऐसी बातें जो दर्शकों को बताना चाहें जिससे उनको फील
सब एआई करने सब एआई करने से एआई करने के टाइम पे आप थोड़ा ध्यान रखो तो बढ़िया से बढ़िया काम हो जाता है। गाय को थोड़ा एआई करने के बाद दो दिन बांध के रखो, उसको दो भागने मत दो, शांत एरिया के अंदर रखो, उसको एकदम थोड़ा एटमॉस्फेयर ठंडा करो रखो तो ही होगा।
अच्छा।
क्योंकि गाय जब भी हिट में आती है तो उसके के, तीन दिन पहले से उसमें इफेक्ट चालू हो जाता है, खाना कम खाना, गर्म होना, हिट में रहना। तो कई कैरेक्टर है कि एआई करने के बाद आप उसको थोड़ा माहौल ठंडा पाड़ो तो अपना प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाती है सर।
लेकिन बड़ी समस्या है लोगों के सामने कि जो अच्छी गाय थी, लोग ये कहते हैं कि अच्छी गाय तो ज़्यादातर विदेश चली गई, अ, उसकी एक इतिहास भी है। जैसे कि आप बता, आपने कहीं जिक्र कर रहे थे कि जो राजा थे हमारे पुराने, उन्होंने शिप में करके और बाहर भेज दी, गिफ्ट कर दी।
सब कितनी ले गए वो, पंद्रह बीस ले गए, पचास ले गए।
जी। हम्म।
भारत में तो हज़ारें गाय थी,
अच्छा।
लेकिन अपने लोग संभाल नहीं पाए। और आज भी फील्ड में है, अच्छी दूध देने वाली गाय है, अच्छी कैरेक्टर वाली गाय है, अच्छे लोगों के पास भी है।
जब अमर सिंह सोलंकी किसी गाय को पसंद करने जाते हैं, लेने जाते हैं, तो किन बातों का ध्यान रखते हैं? क्योंकि एक अगर मैं आज से गाय का काम शुरू करना चाहूँ, मुझे इतना अनुभव नहीं है, लेकिन आप मुझे क्या टिप्स देंगे कि गिर गाय अगर आप कहीं से लेने जाएं किसी गौपालक से या किसी ब्रोकर से, तो किन बातों का ध्यान रखें? क्योंकि बहुत बार कई लोगों को धोखा हो जाता है।
नहीं सब पहले तो आप कहीं भी गाय लेने के लिए जाओ तो जहाँ से खरीद रहे हो उनसे उसको क्या खिलाते हैं वो सभी समझ लो। अगर वो फीड है वो भी आपके साथ ले लो और महीना दिन के बाद धीरे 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 आप आपके फीड पर ले जाओ तो गाय में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी एकदम गाय में जगह चेंज होगी, संभालने वाला आदमी चेंज होगा, फीड चेंज होगा, तो पूरा सब के उसका चेंज हो जाएगा।
अच्छा।
हो सकता है कि मेरे वहाँ से अच्छे ट्रीटमेंट मिले तो मेरे वहाँ जो पाँच लीटर दूध दे रही है वो आपके वहाँ सात लीटर देवे, अगर ट्रीटमेंट नहीं हुई तो दो लीटर भी देवे।
तो ऐसा भी मानते हैं लोग कि जैसे गिर गाय जो है उसका ओरिजिन गुजरात और आसपास के इलाकों में है, और देश के अगर अन्य राज्यों में उसको लेके जाते हैं जैसा कि आपने बताया, तो उसको अ, उस वहाँ के माहौल में रमने में समय लगता है।
सब गाय तो एक ऐसी है कि उसको आप प्रेम से रखो और अच्छा उसको थोड़ा उसको हंसी खुशी में रहे ऐसे माहौल में उसको रखो तो हो जाएगा सब, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल। अच्छा, कुछ इन गायों के बारे में बताइए, जैसे कि आपने ये अलग-अलग वो बना रखे हैं, ये कैसे आपने बनाया है, इसको कैसे सेगमेंट वाइज अलग-अलग आपने किया है?
हम्म, हम्म। सब पहले तो हम वो, वो जो बछड़िया है वो बड़ी कर दी तो उसमें एआई करते हम,
जी। अच्छा।
हाँ हाँ पहला बाड़ा है, उसके अंदर प्रेगनेंसी करते हैं और जब भी कंफर्म हो जाती है दो महीना तीन महीना, उनके बाद ये सेकंड में ला लेते हैं।
सबसे पहला वाला जो है। जी। जी। हम्म। अच्छा।
और यहाँ से जब वो सात महीने की हो जाती है तभी इसमें शिफ्ट कर देते हैं।
हम्म। इधर शिफ्ट कर देते हैं। अच्छा, मिल्किंग की बात करें, जो अच्छी क्वालिटी की गाय होती है और उसको अच्छी तरीके से तैयार किया जाता है, तो मिल्क कितना दे देती है वो?
सब मिनिमम आठ नौ लीटर तो गाय कोई भी दे देती है।
अच्छा।
फिर आप उसको कैसे संभालो, कैसे ब्रीड है, कैसे आप माहौल पे ले जाते हो, ऐसा देती है गाय तो दूध।
और इन जितनी गायें हैं, वैसे तो आपकी गायें आपने बड़ा प्यार से इनको पाला है, बड़ा किया है, तो आपके लिए तो सारी अच्छी होंगी, लेकिन आप अगर एक, एक से दो गाय का अगर चुनाव करके हमारे दर्शकों को दिखाना चाहें कि जो अच्छी गिर गाय होती है उसकी क्या क्या स्पेशलिटी होती है, क्या उसकी गल कंबल कान वान, एक बार पास आके दिखाएं तो।
सब एकदम जो आपको सही लगे, ब्यूटी लगे, और उसके जो टीथ है, अडर है, वो सही है, साफ सुथरा है, पाँव पीछे का है, वो सभी आप देख लो, हडर बडर सभी देख लो तो हो जाता है सर।
जी। अच्छा। जी। हम्म। हम्म। अच्छा। और सींग में भी किसी किसी की सींग में अंतर रहता है, वो भी
हाँ, वो अलग अलग है सब, वो अलग अलग बुल के हिसाब से वो सभी का सिंग अलग अलग है। कभी कोई मदर के ऊपर आता है, कोई फादर के ऊपर आता है।
ये सब चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए।
हाँ।
और ऐसा कुछ अपना अनुभव जो आप देना चाहें कभी, क्योंकि गाय के काम में लोगों को अक्सर धोखा हो जाता है, बहुत कच्चा काम रहता है, कभी कोई महामारी फैल जाती है या कोई बीमारी इसके अंदर आ जाती है, जैसे मुंह वाला रोग हो जाता है, और इसके अलावा एक लंपी डिजीज़ चली थी, तो आप किन किन बातों को ध्यान रखते हैं? वैक्सीनेशन का कैसे करते हैं? क्या 24 घंटे यहाँ डॉक्टर वगैरह रहते हैं या नई तकनीक कैसे क्या कुछ कर रहे हैं आप?
नहीं सब, जब भी कोई डिसीज आना होता है उससे पहले सभी को मालूम रहना चाहिए कि भाई उसकी वैक्सीन है क्या नहीं है। मैंने लंपी की वैक्सीन करवा दी थी एक महीना पहले, तो मेरे वहाँ लंपी आया ही नहीं। मेरे वहाँ कभी ये गले का रोग और जो भी आता है वो मेरे वहाँ होता ही नहीं है। और थोड़ा मैं केयर करूँ तो मेरे वहाँ मस्टाइजी वाला भी नहीं है, बहुत कम है। होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, लेकिन बहुत कम होता है। मेरे वहाँ तो चार महीने से आठ महीने की बच्चियाँ हो जाती है।
तो ये सब चीज़ों को ध्यान।
इंडिया के अंदर सबसे पहला वैक्सीन मैंने चालू किया ब्रुसेला का,
अच्छा, बहुत शानदार।
और अभी आई बी आर का भी मैंने करवा दिया है।
गवर्नमेंट की तरफ से क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं? जैसे बात तो होती है, कई सारी योजनाएं भी आ रही हैं देसी गायों के संवर्धन संरक्षण को लेकर, तो आपको क्या लगता है सरकार को भी क्या कुछ कर रही है और क्या कुछ और बेहतर करना चाहिए ब्रीडिंग के खासकर?
सरकार को जो सादा सीमेंट है वो बंद कर देना चाहिए
अच्छा,
और सेक्सेड सीमेंट ही देना चाहिए, जिनकी वजह से अच्छी गाय का अच्छा क्वालिटी वाला बुल का सीमेंट मिले और बछड़ी होए।
तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए।
हाँ, तो जो बछड़ा आता है तो सभी लोगों को नुकसान ही नुकसान है, वो सभी ख़त्म हो जाएगी।
अब कहीं ना कहीं छुट्टा पशुओं की समस्याएं जो आती हैं लोग छोड़ देते हैं। सेक्स सॉर्टेड सीमेन।
सेक्सेड सॉर्टेड सीमेंट चाहिए।
और कुछ कहना चाहें हमारे kisan tak channel की तरफ से?
नहीं नहीं, बस वो एकदम सॉर्टेड सेक्सेड सीमेंट का गवर्नमेंट चालू करे, ज़बरदस्ती है।
और दूध के साथ साथ लोगों को ब्रीडिंग पे भी फोकस करना चाहिए।
हंड्रेड परसेंट सब। अभी इंडिया को दूध की ज़रूरत है, ब्रीडिंग की थोड़ी कम है।
जी।
दूध का पहले करे, साथ में ब्रीडिंग का भी रखे।
तो बहुत अच्छी बातचीत हमारी रही। आज हम थे राजमोती गिर गौशाला में। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। खेती किसानी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें kisan tak. अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको आज ही सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।
kisan tak.
खाना है तो उगाना है।
kisan tak, खाना है तो उगाना है।
kisan tak,
खाना है तो उगाना है।
kisan tak,
खाना है तो उगाना है।
kisan tak,
खाना है तो उगाना है।
kisan tak, खाना है तो उगाना है।